Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तपिता और गाइस आज के इस वीडियो में मैं class 11th की Accounts स्ट्रेटेजी लेकर आई हूँ। काफ़ी सारे बच्चों की रिक्वायरमेंट थी कि मैम जैसे 12th की आपने बनाई है वैसे 11th की बनाओ। 11th में गाइस एक्चुअल में क्या होता है कि कई स्टूडेंट्स के एग्जाम्स हो चुके हैं, कई के पाँच दिन बाद है, कई के दस दिन बाद है, तो कई के बीस दिन बाद है। तो आ, समझ नहीं आ रहा था कि कितने दिन की स्ट्रेटेजी मैं 11th क्लास की बनाऊँ। टू बी फ्रैंक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ तो मैंने दस दिन की स्ट्रेटेजी बनाई है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके बीस दिन है या पंद्रह दिन है तो आप किन चैप्टर्स पर एफर्ट्स आपको करने चाहिए ज़्यादा, ताकि जो चीज़ डिफ़िकल्ट है, जैसे मैंने कम डेज़ दिए हैं टेन डेज़ के हिसाब से आप उसे इंक्रीज़ कर सकते हो, राइट। तो सबसे पहले गाइस किन चैप्टर्स ऐसे, कई चैप्टर्स आपको ऐसे भी मिलेंगे जिस पे आपको ज़्यादा समय बिल्कुल भी देने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले गाइस मैं बात करूंगी कि आपको एक दिन में कितना समय अपनी Accounts को पढ़ने में देना चाहिए अब, जबकि आपके एग्जाम्स आने वाले हैं। इससे पहले आप पढ़ते थे, नहीं पढ़ते थे, चल गया था, लेकिन अब अगर नहीं पढ़ रहे हो तो वो तो गलत बात है क्योंकि पेपर आने वाले हैं या पेपर आ चुके हैं, राइट। तो अब तो गाइस आपको Accounts मिनिमम दो से ढाई घंटा पढ़नी चाहिए। ये वो टाइम लिमिट है कि इसे आपने कम नहीं करना, दो से ढाई घंटा। इट्स अपॉन, इट्स डिपेंड अपॉन बच्चे टू बच्चा, यानी कि बच्चे यानी कि स्टूडेंट्स टू स्टूडेंट्स डिपेंड करता है कि वो कितना समय देना चाहता है, कितनी जल्दी चीज़ों को ग्रास्प करता है। तो अगर जल्दी आपको चीज़ें समझ आ जाती है तो दो घंटा भी पढ़ोगे इनफ है, लेकिन अगर हमें थोड़ा चीज़ों को समझने में समय लगता है तो ढाई घंटा तो मिनिमम हमें देना चाहिए। और ज़्यादा कितना दे सकते हो, जितनी आपकी श्रद्धा है, जितना आप पढ़ना चाहते हो उतना आप ज़्यादा समय दे सकते हो। दस दिन के अंदर कैसे करें, किस चैप्टर को कितने डेज दें। तो गाइस देखो, सबसे पहले तो टाइम, टाइम ध्यान रखना है कि इतना टाइम तो आपको Accounts को देना ही देना है, ठीक है। अब जो आपके पहले चार चैप्टर है जिसमें introduction, basic term, accounting and standard and basis, ये तीन दिन में हो जाना चाहिए गाइस। इंट्रोडक्शन बहुत इजी सा कंसेप्ट है जिसमें कंसेप्ट काफ़ी सारे लेकिन बहुत कॉमन चीज़ें बार बार, जैसे उसकी जो प्रोसेस है आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के कैरेक्टरिस्टिक्स है, आपके ऑब्जेक्टिव्स है, फंक्शंस है, ये बहुत ज़्यादा एक ही सिमिलर नेचर के जो बार बार अलग अलग लैंग्वेज में यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। ये आपको वन डे में हो जाना चाहिए। बेसिक अकाउंटिंग टर्म भी एक दिन में, क्योंकि छोटा चैप्टर है ये, plus cash basis of accounting पंद्रह मिनट का, दस मिनट में सिर्फ डिफरेंस ही तो करने होते कैश बेसिस में, एक्रूअल एंड कैश बेसिस में डिफरेंस, ये दोनों आपका एक दिन में हो जाना चाहिए। और अकाउंटिंग एंड स्टैंडर्ड भी एक दिन में हो जाना चाहिए, दो से ढाई घंटा एक चैप्टर को देना इनफ है। तो यानी कि तीन दिन के अंदर आपका ये वाला कोर्स तो हो जाना चाहिए, भले ही आपके एग्जाम में बीस दिन है, पच्चीस दिन है, तीन दिन से ज़्यादा अगर देना चाहोगे चार दिन दे देना, इससे ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन गाइज आप जो भी समय दोगे उसके साथ साथ एमसीक्यूज़ की भी प्रैक्टिस आपको आधा घंटा से पौना घंटा ज़रूर करनी है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने दो घंटा पढ़ाई करी तो आधा घंटा या 40 45 मिनट्स आपको एमसीक्यूज करने, क्योंकि अक्सर क्या हो रहा है कि स्टूडेंट्स पढ़ के तो जा रहे हैं बट एमसीक्यूज प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। तो आपको एमसीक्यूज की प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। आप लोगों के लिए भी फर्स्ट टाइम है कि आप इन चीज़ों को फेस कर रहे हो, एमसीक्यूज को इतने सारे वो भी, तो आपको ज़रूर प्रैक्टिस करनी चाहिए। उसके बाद गाइस बात आती है अकाउंटिंग इक्वेशन की, rules of debit and credit and voucher. Voucher में तो देखो कुछ है ही नहीं है, तो मैं चैप्टर मानती नहीं हूँ। इसमें सिर्फ डेफिनेशंस हैं, पेन स्लिप किसे कहते हैं, जो कि आज के टाइम में अगर मैं आपसे पूछूँ चेक किसे कहते हैं तो आपको पता होगा, बिल किसे कहते हैं आपको पता होगा, है ना। तो वाउचर में तो डेफिनेशन है, ये तो चैप्टर आधे घंटे में हो जाता है। उसके बाद है accounting equation and rules of debit credit, ठीक है। रूल्स ऑफ डेबिट क्रेडिट भी हमारा डेढ़ से दो घंटे में पूरा चैप्टर हो जाता है, क्योंकि इसमें कौन सी अप्रोच है, दो अप्रोचेज है, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न अप्रोच, उसके दो दो चार चार एग्जाम्पल करो, एमसीक्यूज करो, चैप्टर खत्म है। उसके बाद है अकाउंटिंग इक्वेशन, जो कि कंसेप्चुअल गाइस आपको नॉलेज देता है बेसिक Accounts की, इसको एक दिन में। तो ये तीनों चैप्टर अगर आप मिला के देखो तो दो दिन के अंदर आपको ये कर लेने हैं। कौन कौन से? Accounting equation, rules of debit and credit जब करोगे उसके साथ वाउचर को भी निपटा लेना, तो ये दो दिन में हो जाएगा। टोटल आपके अभी पाँच दिन लग चुके हैं। इसके बाद गाइज हमारी बात आती है जर्नल एंड लेजर की। लेजर में कुछ है ही नहीं, पोस्टिंग है। एक बार सीख गए, एक क्वेश्चन एक एग्जाम्पल से सीख गए, दूसरा खुद से ट्राई करो, कंप्लीट है, क्योंकि लेजर में कोई नई चीज़ नहीं आती, पोस्टिंग सिखाई गई है। जर्नल में ऑफकोर्स आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तो एक दिन के अंदर आप ये कर सकते हो। ज़्यादा है दो दिन ले लो इस चैप्टर को, क्योंकि जर्नल में of course trade discount, cash discount, there are many types of entries, तो इसमें टाइम लगेगा। Cash book and other book, cash book के चार क्वेश्चन पकड़ो, क्योंकि मैं रिवीजन बता रही हूँ गाइस। कैश बुक के चार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, जिसमें आपका एक सिंपल कॉलम कैश बुक आ जाएगा, डबल कॉलम कैश बुक आ जाएगा, बैंक ओवरड्राफ्ट वाला, ये अगर आपका बैंक का बैलेंस नेगेटिव है उसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, एंड अदर बुक्स को करो। अदर बुक्स में चार बुक्स है, एक एक एग्जाम्पल भी करोगे, क्वेश्चन करोगे, एक एक उसका इनफ है। वन डे में गाइस ये कंप्लीट होना चाहिए। उसके बाद बात आती है बी आर एस की, जो कि सबसे ईजी चैप्टर मेरे को लगता है, जो कि बहुत आसान है, एक दिन के अंदर आराम से हो जाता है। उसके बाद है guys depreciation and provision and reserve. Depreciation मैं मानती हूँ कि थोड़ा डिफिकल्ट माना जाता है और इसमें काफ़ी सारे कंसेप्ट हैं। प्रोविजन एंड रिजर्व तो गाइस आधे घंटे का चैप्टर है, मेरी वीडियो देखोगे उतने में क्लियर हो जाएगा। इस पर नई वीडियो भी आ रही है प्रोविजन एंड रिजर्व पर, तो वो भी देखना। तो ये तो बहुत आसानी से आधे घंटे में आप कर लोगे। डेप्रिसिएशन है जिसे आपको एक से डेढ़ दिन देना है, एक एक क्वेश्चन की अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है। मिनिमम समय इतना तो ज़रूर देना है गाइस, मैक्सिमम जितना आप देना चाहते हो। आप दस दिन में कोर्स कंप्लीट कर सकते हो आराम से।
ठीक है, जिसमें आप बहुत कम समय दे रहे हो। लेकिन अगर आपका पेपर है, आप ज़्यादा समय देना चाहते हो तो चार से पाँच घंटा पढ़ोगे तो ये दस दिन की बजाय आठ दिन में भी पूरा हो जाएगा, और कम समय दोगे, नहीं पढ़ोगे तो दस दिन में आधा ही कोर्स पूरा होगा। तो इट्स डिपेंड अपॉन यू कि आप टारगेट क्या लेके चल रहे हो, कितने दिन में से कंप्लीट करना चाहते हो। तो ज़रूर एक पेज पर ज़रूर लिखो कि ये वाला चैप्टर मुझे इतने दिन में कंप्लीट करना है, ये चैप्टर मुझे इतने दिन में कंप्लीट करना है, तभी आपको पता चलेगा कि मुझे कितना उस चैप्टर में पढ़ने की ज़रूरत है। जब आप डिसाइड कर लोगे ना कि भाई डेप्रिसिएशन दो दिन में करना है, तो आपको पता चलेगा कि मुझे ढाई घंटा तो मिनिमम पढ़ना पड़ेगा, तीन घंटा भी पढ़ना पड़ सकता है, तब जाके मेरा कोर्स कंप्लीट होगा। तो इस तरीके से गाइस आप Accounts को कंप्लीट कर सकते हो, बट अपना समय देकर। अगर बिना समय के, बिना उसके नहीं कंप्लीट होगा, तो अपना समय दो और Accounts ईजिली कवर कर पाओगे। कोई भी डाउट हो इंस्टाग्राम पर आईडी है गाइस tabita massey, पूछ सकते हो, या फिर youtube पे कमेंट के थ्रू। Thank you.